अगर रोज़ रोज़ रोटी सब्ज़ी खा के बोर हो गए हैं तो आज मैं शेयर कर रही हूँ एक बहुत चटपटे नाश्ते की रेसिपी जिसे आप फटाफट से बना के रेडी कर सकते हैं। तो चलिए आज के मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले लेंगे गैस पे पैन रखेंगे और इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब तेल। ज़्यादा तेल का इस्तेमाल हमें नहीं करना है। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ आधा कप के करीब सूजी। गैस का फ्लेम मीडियम करते हुए सूजी को हम भूनेंगे। तो सूजी का कलर हमें बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, बस दो मिनट के लिए हम सूजी को अच्छे तरीके से पका लेंगे ताकि सूजी का कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए। जैसे ही सूजी भून जाए अब हम इसमें डाल देंगे एक कप के करीब पानी और पानी डालने के बाद तुरंत ही गैस का फ्लेम लो कर दें। नाश्ते को बनाते समय ध्यान दीजिएगा कि जितना आप सूजी इस्तेमाल कर रहे हैं उसका आपको दुगना पानी का इस्तेमाल करना होगा। अब हम इसमें डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे और गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करते हुए इसे अच्छे तरीके से पकाएंगे जब तक कि पैन को बिल्कुल भी ना छोड़े। हाई फ्लेम पे सूजी को बिल्कुल भी मत पकाइएगा, नहीं तो सूजी बहुत जल्दी पक जाएगा और सूजी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है। इसीलिए गैस का फ्लेम लो टू मीडियम करते हुए इसको अच्छे तरीके से पकाएंगे। जब इस तरीके से पैन को छोड़ने लगे तो गैस को बंद कर देंगे और इसे किसी भी बर्तन में निकाल लेंगे। बर्तन में निकालने के बाद सूजी को थोड़ा सा फैला दे और इसको छोड़ देते ताकि ये थोड़ा सा ठंडा हो जाए। तब तक हम इसके स्टफिंग्स बना के रेडी करते हैं। स्टफिंग्स बनाने के लिए मैं यहाँ दो उबले हुए आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ और इसको अच्छे तरीके से हम मैश कर लेंगे। इस नाश्ते को बनाते समय आलू को जो हम फिलिंग बना रहे हैं उसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, ज़्यादा इसमें आलू का चंक्स मत रखिएगा। तो देखिए फोक की मदद से इसे हम अच्छे तरीके से मैश कर लिए। अब हम इसमें डाल देंगे तीखे के लिए हरी मिर्च। अब मैं यहाँ डाल रही हूँ एक मीडियम साइज के प्याज, जिसको इस तरीके से बारीक चॉप कर ली हूँ। यहाँ डाल रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्च जो कम तीखा होता है। थोड़ा सा मैं डाल दूँगी गरम मसाला और इसमें खट्टा फ्लेवर देने के लिए मैं यहाँ डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच के करीब अमचूर का पाउडर। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो चाट मसाला डालें, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे और फ्लेवर के लिए थोड़ा सा धनिया की पत्तियाँ डाल देंगे। सभी चीज़ों को अच्छे तरीके से हाथों में मिक्स कर देंगे। अच्छे तरीके से इसे हम मिक्स कर देंगे और ये हमारी बहुत चटपटी सी आलू के स्टफिंग बनकर रेडी हो चुकी है। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब इतने देर में सूजी जो है हल्का ठंडा हो चुका है, पूरा सूजी को ठंडा मत कीजिएगा। अब हम इसमें डालेंगे बाइंडिंग के लिए तीन चम्मच गेहूँ का आटा। अगर आपके पास अगर आपके पास चावल का आटा है तो ज़रूर डाल दीजिएगा, चावल के आटे से भी ये नाश्ता काफ़ी अच्छा बनता है। अब इसमें डाल देंगे एक चम्मच के करीब तेल और आटे को और सूजी को अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। तो इसमें पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है, बस अच्छे तरीके से आटे को हम मिक्स करेंगे सूजी के साथ। तो देखिए इस तरीके से एकदम सॉफ्ट सा डो बन के रेडी हो चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल और थोड़ा सा तेल डालते हुए इसको अच्छे तरीके से हम चिकना कर लेंगे। अच्छे तरीके से जब ये चिकना हो जाए तो अब हम इसके मैं यहाँ दो लोई बना रही हूँ। तो मैं यहाँ काफ़ी बड़े बड़े लोई बना रही हूँ, आपको भी इतना ही बड़ा लोई बना कर रेडी करना है। लोई बनाते समय ध्यान दीजिएगा कि ज़्यादा इसमें क्रैक्स नहीं आए, नहीं तो बेलते समय बहुत ज़्यादा ये फटेगा। तो देखिए मैं यहाँ दो लोई बना कर रेडी कर ली हूँ। इसे बेलने के लिए चकले पे रखेंगे और इसमें मैं इसके ऊपर लोई के ऊपर मैं लगा रही हूँ थोड़ा सा सूखा आटा ताकि हमें बेलने में आसानी हो जाए। सूखा आटा लगाने के बाद इसे थोड़ा सा फैला लें और इस तरीके से हम इसे थोड़ा सा बड़ा करते हुए बेल लेंगे।
इसका थिकनेस आपको इतना ही मोटा रखना है, इससे ज़्यादा आपको इसको पतला बिल्कुल भी नहीं करना है। अब ऊपर से मैं डाल रही हूँ, इसको एक तरफ से डेकोरेट कर रही हूँ, थोड़ा सा डाली हूँ हरा धनिया के पत्तियाँ डाली हूँ, थोड़ा सा मैं यहाँ डाल दूँगी सफ़ेद तिल और थोड़ा सा ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे चिली फ्लेक्स। इससे ये नाश्ता देखने में भी काफ़ी सुंदर लगता है और खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। सभी चीज़ों को डालने के बाद हाथों से इस तरीके से इसे थोड़ा सा दबा देंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे तरीके से दब जाए। थोड़ा सा बेलन की मदद से इसे थोड़ा सा और बेल लेंगे ताकि सभी चीज़ें अच्छे तरीके से इसमें चिपक जाए। इसकी छोटी छोटी सी मैं यहाँ पूड़ियाँ कट कर रही हूँ, तो इसके लिए मैं यहाँ शार्प ग्लास का इस्तेमाल कर रही हूँ। एकदम जो धार वाला ग्लास होता है ना, उसी का इस्तेमाल कीजिएगा। तो जो मुड़ा हुआ ग्लास का धार होता है उससे बिल्कुल भी इसे मत कट कीजिएगा। और इसे पूड़ियाँ कट करते समय ध्यान दीजिएगा कि पेयर वाइज कट करेंगे, क्योंकि हम एक नाश्ता बनाने के लिए दो पूड़ी का इस्तेमाल करने वाले हैं। तो देखिए आप इसके थिकनेस भी एक बार देख लीजिए, इतना ही मोटा हम यहाँ बना के रेडी करेंगे। तो देखिए एक बार में मैं यहाँ तीन पूड़ी कट करके रेडी कर ली हूँ और जो एक्स्ट्रा आटा बचा हुआ है इसको फिर इस तरीके से हम गोल लोई बना लेंगे और फिर सेम तरीके से उसी तरीके से बेल लेंगे। तो देखिए मैं यहाँ सारी पूड़ी इसी तरीके से कट करके रेडी कर ली हूँ। अब बारी आती है इसे असेंबल करने का। इसे किस तरीके से असेंबल करना है, सबसे पहले दो पूरी ले लेंगे और जिधर हम फूल पत्ती लगाए हुए हैं उसके साइड को नीचे रख देंगे और एक साइड में हम इस तरीके से आलू के मसाला लगाएंगे। तो आलू का मसाला लगाते समय याद रखिएगा कि आलू का मसाला चारों तरफ अच्छे तरीके से लग जाए। अब देखिएगा, अब जो दूसरी पूड़ी है और उसको हम इस तरीके से रखेंगे, यानी कि दोनों तरफ से जो पूड़ी का हमने डेकोरेशन किया हुआ है वो ऊपर होना चाहिए। सिंपल तरीका बस यही है। तो देखिए मैं यहाँ सभी को बना के रेडी कर ली हूँ। अब चलिए इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करते समय सबसे इम्पोर्टेंट बात बस एक ही चीज़ है कि जितना कम तेल लीजिएगा उतना अच्छे तरीके से फ्राई होगा। तो देखिए मैं सबसे पहले यही गलती की हूँ कि बहुत ज़्यादा तेल ली हूँ, लेकिन जैसे जैसे मैं इसमें लास्ट में फ्राई करते गई तो बहुत मैं बाद में तेल भी निकाल दी थी। इसीलिए इसे फ्राई करते समय एकदम कम तेल का इस्तेमाल करना है। तेल को एकदम अच्छे तरीके से गर्म कर लेंगे। जब तेल अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तभी हम इसमें डालेंगे और इसको फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखें और इसको अच्छे तरीके से क्रिस्पी होने तक पका लें। आप चाहें तो इसे पैन में भी थोड़ा सा रोस्ट करके भी खा सकते हैं। तो देखिए मैं इसी तरीके से सभी को बना ली हूँ और देखिए थोड़ा जो मैं फर्स्ट पैच में डाली हुई थी इसमें थोड़ा थोड़ा सा आलू मसाला निकल गया है और देखिए जो लास्ट में फ्राई की हूँ बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हुआ है। तो रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर कीजिएगा। एक बार ज़रूर इस नाश्ते को बनाइएगा।